Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बड़ी खबर Tata Group से, Tata Sons से, Cyrus Mistry जी वापस। बिल्कुल आप देखिए यहाँ पे ये बड़ी खबर निकल के आ रही है। एक टाइम था Tata Group ने यानी कि Tata Sons ने Cyrus Mistry जी को निकाल दिया था और उनका जो ये केस चल रहा था, यहाँ पे फाइनल हियरिंग जो आई है वहाँ पे ऐसा है कि Cyrus Mistry को वापस Tata Group का जो है कारोबार दिया जा सकता है। बिल्कुल T C S, Tata Motors, ये बड़े बड़े नाम है Tata Group के। अगर आप देखोगे टाटा स्टील है, Tata MOTORS है, Tata Global बेवरेज, बहुत सारी कंपनी जो है वो Tata Sons की अभी मार्केट में चल रही हैं, लिस्टेड प्लेयर्स हैं। लेकिन यहाँ पे बड़ी खबर निकल के आ रही है और आगे शेयर्स पे क्या हाल हो सकता है इनका वो देखने को ही बनता है। फिलहाल हम देखते हैं इस खबर के ऊपर लेटेस्ट अपडेट, साथ में इन शेयर्स को देखते हैं क्या कुछ चल रहा है इनमें इस छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Cyrus Mistry जी लेटेस्ट खबर है। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अब तक डीमैट अकाउंट नहीं ओपन किया तो जल्दी से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक दिया उस पर क्लिक कीजिए और डीमैट अकाउंट अपना ओपन कीजिए। फिलहाल मैं आपको लेटेस्ट अपडेट की तरफ लेके जा रहा हूं, तो TATA MOTORS की तरफ आ रही है। मिस्त्री कैंप सेज एन सी, जो एनसीलेट की जो वर्डिक्ट आया है, विक्ट्री ऑफ गुड गवर्नेंस, ऐसा मानना है मिस्त्री कैंप जी का। बट साइरस जो है वो Tata Group की तरफ रिटर्न करें या नहीं करें ये बहुत मुश्किल है, ऐसा मानना है। लेकिन यहाँ पे जो डिसीजन आया है वो काफ़ी ज़बरदस्त डिसीजन जो नेशनल कंपनी लॉ की तरफ से आया है, यानी कि एनसीलेट की तरफ से जो डिसीजन आया है कि Cyrus Mistry को वापस चेयरमैन बनाया जाए Tata Sons की तरफ से, ये मॉरल विक्ट्री ज़रूर है आ, मिस्त्री कैंप की। लेकिन फ़िलहाल ये जो आपने देखा होगा कि लास्ट टाइम पे अक्टूबर दो हज़ार सोलह में यहाँ से इनको नौकरी से निकाल दिया गया था, यानी कि चेयरमैन जो ये थे यहाँ से इनको सीधे सीधे निकाल दिया गया था। किसने निकाला था वो आपको पता ही भैया, Tata Sons का जो बोर्ड मीटिंग हुई थी वहाँ पे निकाला गया था और साथ में एन चंद्रशेखरन जी को Tata Sons का चेयरमैन बना दिया गया था। तो ट्रिब्यूनल ने ये बात कही है कि भैया जो मिस्त्री जी निकाले गए थे वो गलत था और जो एन चंद्रशेखरन जी को यहाँ पे Tata Sons का चेयरमैन बनाया गया था वो इलीगल था, ऐसा मानना है ट्रिब्यूनल का। तो देखते भाई क्या कुछ यहाँ पे हुआ। आपने देखा होगा कि बहुत टाइम तक इसी तरीके से चला रहा था। दो हज़ार बारह में जो है Cyrus Mistry जी जो है बने थे, Tata Sons के बोर्ड में आए थे और वहाँ पे Ratan Tata के बाद वही यहाँ पे चेयरमैन बने थे। लेकिन बोर्ड का जो उनके ऊपर कॉन्फिडेंस था, उनके ऊपर विश्वास था, वो डगमगा गया। तो इसी चक्कर में वहाँ पे बोर्ड ने उनको निकाल दिया, ये मान के चलिए सीधे सीधे निकाल दिया। लेकिन जो क्लासेस थे Ratan Tata और उनके बीच में और साथ में जो बोर्ड के इश्यूज थे, जिस तरीके से टाटा नैनो कार कंपनी में जो इन्वेस्टिंग की बात थी, ऑल्दो वो लॉस कमा लॉस झेल रही थी, लेकिन फिर भी यहाँ पे Cyrus Mistry जी उसमें इन्वेस्ट कर रहे थे। तो ये बहुत सारी चीज़ें, ये जो इश्यूज थे, आपस में कॉन्फ्लिक्ट थे, वो कंप्लीट नहीं। इसी चक्कर में Cyrus Mistry जी को निकाल दिया गया बोर्ड की तरफ से।
मिस्त्री ने जो कहा था, आरोप लगाए थे Tata Sons के बोर्ड के ऊपर और मिसमैनेजमेंट के ऊपर, और वो आरोप लगाए थे, उन्होंने सीधे उसी टाइम पे कहा था कि मुझे गलत तरीके से निकाला गया है। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है वो ट्रिब्यूनल की तरफ से जो रिजल्ट आया है कि भैया उनको वापस चेयरमैनशिप वापस मिलेगी। यहाँ पे बड़ी खबर मैं कहूँगा Tata Group की तरफ से ये आ रही है, निकल के आ रही है Tata Group में। अब ये मानना है कि जो उनके Cyrus Mistry जी को निकालना इलीगल था, ये तो मान लिया भाई सबने अब, लेकिन यहाँ पे साइमर Cyrus Mistry जी का कहना है भाई मुझे ये प्रूव करना था कि वहाँ पे Tata Sons जो है, जो बोर्ड था वो गलत था, और यही प्रूव उन्होंने किया है, या, यानी कि जो एक मॉरल विक्ट्री उनको मिली है। फिलहाल आप देखें यहाँ पे ये बड़ी खबर है कि भाई Cyrus Mistry जी वापस आएंगे या नहीं आएंगे वो तो देखने की बात है। N C L T restore Cyrus Mistry as executive chairman of Tata Sons, ये बड़ी खबर तो निकल के आ रही है। लेकिन यहाँ पे इसका कैसा असर होगा स्टॉक के प्राइसेस के ऊपर वो देखने को बनता है। अगर वापस आते हैं तो क्या इसी तरीके से बोर्ड की खींचतान चलती रहेगी मिस्त्री जी के साथ? क्या बोर्ड उनको दोबारा निकाल सकता है? तो डेफिनेटली भाई वोटिंग ज़्यादा होगी, बोर्ड वो फिर से उनको निकाल सकता है वहाँ पे, तो ये काफ़ी कुछ चलेगा। लेकिन फिलहाल जो इसका असर देखने को मिलेगा, इस अप एंड डाउन का जो असर देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा। ये देखिए Tata Group के जो बड़े SHARE MARKET में लिस्टेड है, जैसा कि Tata Consultancy Services Limited T C S बहुत बड़ा शेयर है मार्केट में ऑलरेडी। देखिए काफ़ी उतार चढ़ाव ये झेल रहा है, आठ लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अभी रिसेंटली ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के आसपास ये गया था, लेकिन वह उसके बाद गिरावट इसमें आई, तो इस तरीके से उतार चढ़ाव जरूर चल रहे हैं, तो ये असर इसमें देखने को मिल सकता है। अगर पॉजिटिव और नेगेटिव अब क्या असर देखने को मिल सकता है, देखिए अब आ, किस तरीके से Cyrus Mistry जी क्या एंट्री लेते हैं, बोर्ड में वापस आते हैं एज अ चेयरमैन, वो अब उनके ऊपर कंप्लीटली डिपेंडेंसी है कि किस तरीके से वो करते हैं। तो TCS एक बड़ा शेयर है, आप देख सकते हो यहाँ पे Tata Sons की अच्छी खासी होल्डिंग है TCS में, आठ लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। इसी तरीके से जो बड़ा शेयर है Tata Motors Limited already loss के आसपास है, इसमें भी बड़ी गिरावट आज देखने को मिली। आप देख सकते हो क्लियरली टाटा का मोटर्स में आज देखिए ढाई तीन परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली है। इसी तरीके से बाकी शेयर भी या तो फ्लैट ट्रेड हुए या तो उनमें गिरावट देखने को मिल रही है। TATA MOTORS के बाद अगर मैं बात करूं और शेयर्स हमारे पास, जैसे Tata Steel Limited है, Tata Steel Limited बढ़िया मोमेंटम दिखा रहा था, पचास हज़ार करोड़ का इसका भी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। आप देखिए Tata Steel Limited भी आज फ्लैट ट्रेडिंग इसमें देखने को मिली, ऑलमोस्ट चार सौ बयालीस के आसपास आ, ये क्लोज हुआ है। इसके अलावा और प्लेयर कौन से, देखिए आप क्लियरली देख पा रहे हो कि TCS आठ लाख करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन और TATA MOTORS साठ हज़ार करोड़, टाटा स्टील जो है पचास हज़ार करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन, और उसके बाद Tata Global बेवरेज जो कि एक एफ एम सी जी कंपनी बड़ी होती जा रही है, उन्नीस हज़ार करोड़ बीस हज़ार करोड़ के आसपास का इसका भी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। लेकिन बात आती है जब कि इस कंपनी के ऊपर कितना आज असर देखने को मिला वो देखते हैं हम। देखिए टाटा ग्लोबल बेवरेज ऑलमोस्ट चार परसेंट की गिरावट यहाँ पे भी देखने को मिली है। तो अपने आप में TATA MOTORS के शेयर्स जो है वो लाल देखने को मिले। आज की डेट अट्ठारह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस की है। देखिए ग्यारह बारह रुपए की गिरावट है, जो कि चार परसेंट के आसपास की गिरावट है। आ, बड़ी गिरावट मैं इसको कहूँगा। एक टाइम पे तो तीन सौ चार के आसपास ही आज गिर गया था, लो जो बनाया इसने तीन सौ चार का बनाया। तो कहीं ना कहीं नेगेटिविटी मुझे देखने को मिल रही है यहाँ पे इस आ, जो Tata Sons के अगेंस्ट जो ये नंबर गया है, Cyrus Mistry जी की जो विक्ट्री हुई है, कहीं ना कहीं शेयर्स में नेगेटिविटी देखने को मिल रही है। और अभी मैं और आपके लिए शेयर दिखाता हूँ। देखिए टाटा ग्लोबल बेवरेज के बाद Tata Chemicals Limited सोलह सत्रह हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन इसका भी है, जरा इसके शेयर प्राइस को देखें। उसके बाद हमारे पास और भी प्लेयर्स हैं। देखिए ये शेयर भी दो परसेंट की गिरावट यहाँ पे भी देखने को मिली है। और उसके बाद जो हमारे पास नंबर्स है, जैसे टाटा पावर कंपनी भी डेढ़ परसेंट के आसपास गिरा है। तो आप क्लियरली देख पा रहे हो कि बहुत सारी कंपनीज हमारे पास यहाँ है, चाहे वो टाटा ग्लोबल बेवरेज हो, टाटा पावर कंपनी हो, Trent Limited अगेन ये एक रिटेल सेगमेंट का, यहाँ पे भी आप शेयर गिरता हुआ देख पा रहे हो। तो बहुत कम, बहुत शेयर्स जो है वो गिरे हुए नीचे। Tata Steel Limited गिरा हुआ है, Tata Steel Limited flat trade हुआ है। और उसके अलावा मैं अभी जैसे और दिखाता हूँ आपको, जैसे टाटा का एक हमारे पास वोल्टाज, टाटा का आपने देखा होगा वोल्टाज एसी, वोल्टाज के शेयर में कैसी गिरावट रही वो भी देखते हैं कि वो फ्लैट ट्रेड हुआ या नीचे गिरा। तो देखिए वोल्टाज का शेयर भी यहाँ पे दो परसेंट नीचे गिरा है। तो कहीं ना कहीं इसका सारे शेयर्स में नेगेटिव असर मुझे देखने को मिल रहा है। कुछ शेयर्स जो है फ्लैट ट्रेड हुए और मोस्ट ऑफ the shares जो है वो नेगेटिव ट्रेड हुए। तो ये आकलन लगाया जा सकता है कि इसके इस न्यूज़ की नेगेटिविटी नेगेटिव असर देखने को मिला है शेयर के प्राइसों पे। तो Tata Group के यानी कि Tata Sons के मैंने यहाँ पे आपको बहुत सारे शेयर्स दिखाए, जिसमें सबसे बड़ा नाम TCS का है, उसके बाद TATA MOTORS आता है, टाटा स्टील आता है। टाटा स्टील के बाद आप देखिए एफ एम सी जी सेगमेंट में इनके पास टाटा ग्लोबल बेवरेज है, टाटा टी, टाटा कॉफ़ी, इस तरीके से बहुत सारे शेयर्स है। ए सी की दुनिया का वोल्टाज है और trent जो है रिटेल सेगमेंट में है, तो टाटा केमिकल्स है, टाटा पावर कंपनी है। तो सारे शेयर्स आप देख पा रहे हो कि नेगेटिव असर जरूर देखने को मिला है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मुझे लगता है कि इस न्यूज़ का Cyrus Mistry जी के welcome back का जो ये असर दिया है देखने को मिला, वो नेगेटिव असर देखने को मिला है। जरा आप भी देखिए, क्योंकि Cyrus Mistry जी जब गए थे उस टाइम पे बड़ी कॉन्फ्लिक्ट्स इन लोगों की आई थी आपस में, किसकी, टाटा के बोर्ड की, Tata Sons के बोर्ड की और Cyrus Mistry जी की आपस में बहुत यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट्स आए थे। और वापस अगर ये वापस आते हैं बोर्ड में तो इस तरीके से आगे आने आने वाले टाइम में कॉन्फ्लिक्ट जो है वो आते रहेंगे। तो इसके चक्कर में यहाँ पे जो है शेयर्स में भी इन्वेस्टर के मन में भी एक डाउट सा आ रहा है और उस डाउट के बाद जो है वो नेगेटिव डाउट आ रहा है और जो आप देख पा रहे हो कि शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। और इसके अलावा the Tatas have time to appeal in a fight, अभी इनके पास टाटा के पास अप, अपील करने का जो है वो टाइम है। और उसके साथ साथ आप देख सकते हो क्योंकि बड़े सारे इश्यूज जो है वो आए थे, जैसे अमेरिकन फास्ट फूड चेन के साथ टाई अप की बातें चल रही थी उस टाइम पे, वो था। ऐसे ही बहुत सारे जो है कॉन्फ्लिक्ट जो है वो आए थे।
और सबसे पहला कॉन्फ्लिक्ट तो पॉल पोल फंडिंग का था, यानी कि इलेक्शंस में जो फंडिंग होती है उससे रिलेटेड था। जो मिस्त्री के एडवाइजर है उन्होंने प्रपोज किया था कि दस करोड़ फंडिंग फॉर उड़ीसा की असेंबली इलेक्शन के लिए उन्होंने दस करोड़ की फंडिंग से रिलेटेड बात कही। तो ये एक बहुत बड़े अलग अलग कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं। तो जो वहाँ पे ये सबसे बड़ा एक इशू था, Ratan Tata जो नॉमिनी जो Tata Sons के बोर्ड थे उन्होंने इसके अगेंस्ट, इस आइडिया के अगेंस्ट आर्ग्यू किया था। जैसे कि आप देख रहे हो कि पिछले कुछ टाइम में अभी जो डोनेशंस की बात आई थी तो Tata Group की तरफ से बड़ा डोनेशन बी जे पी को दिया गया था, वो भी कहीं आप देखें कॉन्फ्लिक्ट जरूर थे, लेकिन यहाँ पे आप देखिए वही चीज़ें हो रही हैं। तो ये कहीं ना कहीं one to one conflict board members का आपस में जो है इन्वेस्टर के मन में यहाँ फिर से डाउट पैदा करेगा। तो फिलहाल मैं ये अपडेट थी Tata Sons से रिलेटेड जो मैंने आपको दिखाए, बहुत सारे शेयर्स यहाँ पे दिखाए, तो ज़रूर देखें इसको, समझें। फिलहाल अगर गिरावट आएगी तो नो डाउट आपको वैल्यू शेयर्स सस्ते में मिलने मिल सकते हैं, तो ज़रा नज़र बनाए रखें TCS जैसे शेयर्स पे, Tata Global बेवरेज जैसे शेयर्स पे। फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपकी क्या राय है वो कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं। Cyrus Mistry जी वापस आएंगे तो कैसा असर हो सकता है आ, इनके शेयर्स पे। वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए and thank you thank you for watching the video.